सबसे बड़ा सपना जो होता है लोगों का वो होता है कि मेरे पास अपनी खुद की गाड़ी हो। हमने कौन कौन सी मिस्टेक्स अपनी युवा अवस्था पर की थी जिसकी वजह से हम थोड़ा सा पीछे रह गए हैं। तो हम तो ड्राइवर रखने वाले हैं नहीं। कुछ डिसीजंस ना हमारे इमोशन से जुड़े होते हैं। मैं कहीं भी जाऊंगा ना तो अपना स्टैंडर्ड मेंटेन जरूर करूंगा। पैसा होना और उसको सही तरीके से निवेश करना दूसरी बात है। Compound interest is the eighth wonder of the world. मेरे को अपनी लाइफ में ये बात बहुत लंबे समय बाद पता चली तो आपके हाथ में एक करोड़ तेरह लाख पिचासी हजार रुपए होता। पर कुछ प्रश्न आपके मन में होने चाहिए जिसका राइट आंसर आपको अपने आप से पूछना है। क्या अगले एक साल में आप एक करोड़ अट्ठारह लाख रुपए इकट्ठे कर सकते हैं? अगर ये बात मुझे आज से 25-30 साल पहले पता होती, 25-30 साल मैंने ज़्यादा बोल दिया, 800 खरीदी मैंने वैगनार खरीदी, मैंने टाटा सफारी खरीदी, मैंने होंडा सिटी खरीदी, हुंडई वरना मैंने खरीदी, ऑडी ए सिक्स खरीदी, आज भी ऑडी ए सिक्स मैं यूज़ करता हूँ। स्टाफ के लिए मैंने एक गाड़ी और खरीदी, वो है स्विफ्ट। फाइन, हो सकता है एक आधी गाड़ी मैं भूल गया हूँ। एक गाड़ी और मैंने एक टॉय जैसी कार देखी, वो मैंने खरीदी और वो गाड़ी है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं DrAmit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Metas Overseas Limited. दोस्तों, जब हम अपनी लाइफ में अर्निंग शुरू करते हैं ना, कमाना शुरू करते हैं, तो हमारे बहुत सारे विज़न होते हैं, हमारे बहुत सारे दिल के सपने होते हैं जिन्हें हम पूरा करना चाहते हैं। जिसमें सबसे बड़ा सपना जो होता है लोगों का वो होता है कि मेरे पास अपनी खुद की गाड़ी हो। कई बार हम ऐसे financial decision ले लेते हैं जिसकी वजह से हम बहुत आगे नहीं बढ़ पाते। अगर हम ये बात समझ लें कि हमें किस समय पर क्या-क्या काम करना है और कैसे अपने पैसे को बचाना है, कैसे अपने पैसे को निवेश करना है और किस तरह से अपने पैसे को खर्च करना है, तो शायद हम बहुत कम समय में ज़्यादा पैसे कमा पाएंगे और ज़्यादा पूंजी इकट्ठी कर पाएंगे। तो आज मैं आपको एक कंपैरिजन बताने वाला हूं कि हमें अपनी गाड़ी खुद की खरीदनी चाहिए या Cab या taxi का इस्तेमाल करना चाहिए। ये बात समझना इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जब हम अपनी लाइफ में अर्निंग शुरू करते हैं ना, तो हम सबसे पहले जैसी हमारी अर्निंग बढ़ना शुरू होती है तो सबसे पहले अपना सबसे प्यारा और सबसे महत्वपूर्ण सपना पूरा करते हैं और वो होता है गाड़ी खरीदने का। लेकिन लाइफ के जब 10-12 साल निकल जाते हैं तब हमें समझ में आता है कि हमने कौन-कौन सी मिस्टेक्स अपनी युवा अवस्था पर की थी जिसकी वजह से हम थोड़ा सा पीछे रह गए हैं। तो आइए आज हम एक कंपैरिजन के माध्यम से समझते हैं कि हमें गाड़ी खरीदनी चाहिए या Cab का इस्तेमाल करना चाहिए और कब गाड़ी खरीदने का सही समय होगा, ये भी मैं आज आपको बताने वाला हूं। तो यहां पर हम कंपेयर करेंगे कि हमें अपनी खुद की गाड़ी खरीदनी चाहिए, मतलब बाय your own car, अपनी खुद की गाड़ी खरीदें, या hire अ Cab और taxi, आप taxi या Cab का इस्तेमाल करें। दोस्तों, ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए होने वाली है, इसीलिए इस वीडियो को ना ध्यान से आप पूरा देखना। अगर आपने कहीं भी स्किप किया तो बहुत सारी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आपके पास से छूट जाएगी। दूसरा, जब आप इसकी कैलकुलेशन को समझें तो आप एक नोटपैड और पेन लेकर जरूर बैठें ताकि एक एक चीज़ को आप लिख पाएं और समझ पाएं और अपने financial decision को लेते समय आप हर सावधानी बरतें। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले हम ये मानते हैं कि आप एक गाड़ी खरीद रहे हैं और जब आप एक गाड़ी को खरीदते हैं तो उस गाड़ी को खरीदने के लिए मान लेता हूं कि आपकी अच्छी अर्निंग होने लग गई है, आपके पास अच्छी सेविंग होने लग गई है और आपने डिसाइड कर लिया है कि मुझे अब अपने लिए एक गाड़ी खरीदनी है और गाड़ी खरीदने का डिसीजन जैसे ही आपने बनाया, उस डिसीजन में सबसे पहले आपका मन किया कि मुझे 10 लाख रुपए के बजट तक की ये गाड़ी खरीदनी है, क्योंकि अपने अपनी गाड़ी कमाई से ना बहुत अच्छे से सेविंग करना शुरू कर दिया और वो सेविंग लगभग 10 लाख रुपए हो गई और आपने विजन बना लिया कि अब मुझे अपनी कार खरीदनी है। हाँ, यहाँ बहुत सारे लोगों के मन में एक प्रश्न आएगा कि सर मेरे पास तो 2-3 लाख रुपए भी होंगे ना, 4-5 लाख रुपए भी होंगे, तब भी मैं EMI पर गाड़ी खरीद लूँगा, मैं EMI भरता रहूँगा और मेरी इनकम का छोटा सा पार्ट वो निकलता रहेगा और मुझ पर कोई बर्डन भी नहीं पड़ेगा। तो इस कंपैरिजन को भी हम देखने वाले हैं। पहले हम ये मान के चलते हैं कि आपने कड़ी मेहनत से 10 लाख रुपए इकट्ठे किए और आपने डिसाइड किया कि मुझे अपने लिए एक गाड़ी खरीदनी है। तो मान लीजिए आप एक कार खरीदते हैं और वो कार की जो वैल्यू है, जो कार आप खरीद रहे हैं आपको पसंद आई है, वो 10 लाख रुपए की वैल्यू है और 10 लाख रुपए आपके पास हैं उस गाड़ी को खरीदने के लिए। और ये मानते हैं कि आप अपने ऑफिस जाने के लिए, दोस्तों से मिलने के लिए, फैमिली के साथ घूमने जाने के लिए ऑन एन एवरेज आप जो कार का यूज़ करते हैं वो पर डे 25 से 30 किलोमीटर का रन आता है। मतलब कई बार क्या होगा, कई बार आप बहुत लंबे डिस्टेंस पे जाएंगे, जब नई गाड़ी आप लेंगे तो हो सकता है आप मनाली गए हैं, देहरादून गए हैं, कहीं भी घूमने गए हैं, हरिद्वार गए हैं या आप गोवा गए हैं, जहाँ भी आप गाड़ी लेकर जा रहे हैं, पर ऐसा हमेशा नहीं होगा। और कई बार ऐसा भी होगा कि आपकी गाड़ी कम चलेगी, जैसे फेस्टिव टाइम के अलावा जो ऑफ डेज होते हैं उसमें आपकी गाड़ी कम चलेगी। तो इसीलिए हम एक एवरेज मान लेते हैं कि आपकी गाड़ी 25 से 30 किलोमीटर पर डे की एक एवरेज रनिंग है आपकी गाड़ी की, ठीक है। तो ये मानते हैं कि अगर आपने डीजल कार खरीदी है, ये कार आपने डीजल में ली है क्योंकि आपको पता है कि डीजल की कॉस्ट और पेट्रोल की कॉस्ट में डीजल सस्ता है, तो आप अपनी सेविंग करने की वजह से आपने डीजल कार ली है। और हम ये मानते हैं कि इस डीजल कार की जो लाइफ है वो 10 ईयर है। फाइन। दोस्तों ये कैलकुलेशन करते समय ना आप किसी भी तरीके से आंकड़ों को इकट्ठा कर सकते हैं, किसी भी तरह से एक एक चीज़ की कैलकुलेशन लगा सकते हैं। कुछ चीज़ें कम होंगी, कुछ चीज़ें ज़्यादा होंगी, किसी का इम्पैक्ट आपको शुरुआत में कम पड़ेगा, बाद में ज़्यादा पड़ेगा। तो हम मान लेते हैं कि आपकी गाड़ी की जो लाइफ है वो 10 साल है। इसका मतलब अगर आप 25 से 30 किलोमीटर पर डे की एक जनरल एवरेज मानते हैं तो हम ये मानते हैं कि पूरे 10 साल में आप उस गाड़ी को 1 लाख किलोमीटर चला लेंगे। अब 1 लाख किलोमीटर आप गाड़ी चलाते हैं और जो आपकी गाड़ी की माइलेज है, क्योंकि आपने एक स्टैंडर्ड कार ली है तो उस गाड़ी की माइलेज जो है वो 10 किलोमीटर पर लीटर, मतलब एक लीटर में वो गाड़ी 10 किलोमीटर चलती है। आप कहेंगे सर मैं लॉन्ग ड्राइव पे जाता हूं तो मेरी गाड़ी 12 और 15 की एवरेज देती है। तो फ्रेंड्स कई बार ऐसा होगा कि आप बहुत ज़्यादा भीड़ में, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक में होंगे तो वहाँ आपकी गाड़ी की एवरेज 8-10 भी आने वाली है। तो हम ये मान लेते हैं जनरली कि आपकी गाड़ी की जो एवरेज है वो 10 किलोमीटर प्रति लीटर होने वाली है। इसका मतलब 1 लाख किलोमीटर गाड़ी चलाने के लिए आपने पूरे लाइफ टाइम में अगर आपकी 10 की एवरेज है तो आपने लगभग 10,000 लीटर डीजल कंज्यूम कर लेना है अगले 10 सालों में। फाइन। यहाँ पर वेरिएशन क्या है कि आपकी गाड़ी की एवरेज थोड़ी कम ज़्यादा हो सकती है। आप जिस तरह की गाड़ी ले रहे हैं उसी के हिसाब से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। ये एक जनरल एग्जाम्पल है जो स्टैंडर्ड मैंने आज की गाड़ी के हिसाब से यहाँ सेट किया है। फाइन। इसके बाद बात करते हैं कि अब कौन-कौन से ऐसे खर्चे होने वाले हैं। आज की डेट में जो डीजल है वो लगभग पचासी रुपये पर लीटर है। फाइन। अगले 10 साल में इसका प्राइस बढ़ेगा भी।
तो जो मैंने एवरेज की बात कही थी कि आपकी गाड़ी जो एवरेज वो दस की देती है, अगर बारह की भी दे रही है और आज से दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल बाद डीजल के रेट बढ़ते भी हैं तो भी वहाँ पर वो जो डिफ्रेंशिएशन है वो कवर हो जाएगा। हम ये मानते हैं कि आपकी गाड़ी जो एवरेज दे रही है वो दस की है और आज की डेट से लेकर अगले दस साल तक डीजल अस्सी पिचासी रुपये लीटर रहने वाला है। इसका मतलब आपने दस हज़ार किलोमीटर गाड़ी चलाने में पिचासी रुपये डीजल के हिसाब से आठ लाख पचास हज़ार रुपये खर्च कर दिए डीजल कंजम्पशन पे। मतलब आठ लाख पचास हज़ार रुपये आपने कंज्यूम कहाँ कर दिए उस गाड़ी को दस साल में चलाने पर। ठीक है, आज हम गाड़ी चलाएंगे तो हमें गाड़ी का जो गवर्नमेंट के रूल एंड रेगुलेशन उसको फॉलो करने के लिए और अपनी और दूसरे की सेफ्टी के लिए और गाड़ी की सेफ्टी के लिए हमें इंश्योरेंस कराना बहुत ज़रूरी होता है। और ये मानते हैं कि इंश्योरेंस जो है लगभग एक साल का तीस हज़ार रुपये का होता है, तो दस साल में आपका इंश्योरेंस तीन लाख रुपए का हो गया। अब बहुत सारे लोग यहाँ पर कमेंट करके मुझे पता है लिखेंगे कि सर पहले साल तो इंश्योरेंस फ्री मिलता है, लेकिन दूसरे साल जब आप इंश्योरेंस कराएंगे और गाड़ी की वैल्यू ज़्यादा होगी तो हो सकता है आपका इंश्योरेंस पैंतीस हज़ार में हो, चालीस हज़ार रुपये में हो, और जैसे जैसे गाड़ी पुरानी होती जाएगी आपका इंश्योरेंस की वैल्यू भी घटती जाएगी। मैंने एक एवरेज कैलकुलेशन कर ली है, आप अपनी गाड़ी की वैल्यू के हिसाब से कैलकुलेशन कर सकते हैं। ये एक एग्जाम्पल है आपको चीज़ों को समझाने के लिए। तो मैं ये मानता हूँ कि तीस हज़ार रुपए का आपका इंश्योरेंस होता है और दस साल में आपने तीन लाख रुपए खर्च कर दिए। कितने? तीन लाख रुपए आपने खर्च कर दिए इंश्योरेंस पर। और गाड़ी जब हम चलाएंगे तो उसकी रेगुलर सर्विस भी होगी, काफ़ी टाइम तक तो कंपनी सर्विस फ्री देती है, लेकिन उसके बावजूद भी कंपनी में सर्विस कराने पर भी एक कॉस्ट आती है। नॉर्मल वियर एंड टीयर की कॉस्ट भी होती है, जिसमें उसके अलावा फिल्टर, ऑयल, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कंपनी कवर नहीं करती है, अपनी सिर्फ सर्विसेज फ्री करती है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं ऑन ऑन एवरेज आप हर छः महीने में अपनी गाड़ी की एक सर्विस कराते हैं और एक सर्विस की जो कॉस्ट आती है वो बीस हज़ार रुपये आती है। मतलब एक साल में आपकी चालीस हज़ार रुपये कॉस्ट हो गई और दस साल में चार लाख रुपए आप स्पेंड कर देते हैं, चार लाख रुपए आप खर्च कर देते हैं किस पर? गाड़ी की सर्विस पर। यहाँ पर मैं एक बहुत महत्वपूर्ण बात आपको कहने वाला हूँ, क्योंकि बहुत लोगों का जवाब यहाँ आने वाला है। मैंने यहाँ पर कहा कि आप अपनी गाड़ी को चलाने के लिए खुद ड्राइव नहीं कर रहे हैं गाड़ी को, आपने एक ड्राइवर हायर किया हुआ है। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर ये आपने पंद्रह हज़ार रुपये की सैलरी कैलकुलेट कर दी, बारह महीने के हिसाब से दस साल के तो अट्ठारह लाख रुपए कॉस्ट आ गई, तो हम तो ड्राइवर रखने वाले हैं नहीं। तो कोई बात नहीं, अगर आप ड्राइवर नहीं रख रहे हैं तो ये कॉस्ट उसमें शामिल नहीं होगी, लेकिन अगर आप ड्राइवर रख रहे हैं तो कैलकुलेशन क्यों मैंने की है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और वीडियो के लास्ट में आपको पता लगेगा कि क्यों मैंने ड्राइवर की कॉस्ट कैलकुलेट की है। तो हम मान लेते हैं कि आपने ड्राइवर रखा और उसकी सैलरी पंद्रह हज़ार है और अगले दस साल तक पंद्रह हज़ार ही रहने वाली है, जबकि जनरली आज हम ड्राइवर लेते हैं तो अट्ठारह से बीस हज़ार, बाईस हज़ार, पच्चीस हज़ार जैसी पर्सनैलिटी, जैसी, जैसा एक्सपीरियंस, जैसी नॉलेज उसकी होगी, उसके आधार पर डिसाइड होगा कि ड्राइवर की सैलरी क्या होने वाली है। तो हम मान लेते हैं पंद्रह हज़ार है और दस साल में आपने अट्ठारह लाख रुपए पे कर दिए ड्राइवर को उस गाड़ी को ड्राइव करने के लिए। गाड़ी को जब आप चलाएंगे ऑन रोड तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो नॉर्मल वेयर एंड टेयर में आएंगी। कभी किसी ने साइड मार दी, कभी बम्पर टूट गया, कभी उसका साइड लाइट टूट गया, कभी शीशा ब्रेक हो गया, या मतलब बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जो आती रहेंगी। कभी आपने गाड़ी गड्ढे में लगाई तो आपका टायर फट गया, तो बहुत सारी रिपेयर एंड मेंटेनेंस रेगुलर चलती रहेगी।
आज आप गाड़ी अगर 10 लाख की वैल्यू की अपने पास रखते हैं तो ऑन ऑन एवरेज एक साल में आपके साठ हज़ार रुपये खर्च होते हैं। हो सकता है जब आपकी गाड़ी नई है तो खर्चा थोड़ा कम होगा, लेकिन जैसे जैसे गाड़ी पुरानी होती जाएगी आपकी मेंटेनेंस कॉस्ट बढ़ती जाएगी। तो हम ये मानते हैं कि एवरेज कॉस्ट आपकी साठ हज़ार रुपये है और दस साल में जो आपकी कॉस्ट आने वाली है वो छः लाख रुपये आने वाली है इस गाड़ी की मेंटेनेंस में। अगर इसका हम सारा टोटल करते हैं, मतलब दस लाख रुपये आपने गाड़ी के पे किए, साढ़े आठ लाख रुपये आपने डीजल पर स्पेंड किया, तीन लाख रुपये आपने इंश्योरेंस पर, चार लाख रुपये आपने सर्विस पर, अट्ठारह लाख रुपये आपने ड्राइवर को दे दिए, छः लाख रुपए आपने मेंटेनेंस पर कर दिए, तो आपके forty nine lakh fifty thousand रुपये खर्च होते हैं। और 10 साल बाद जब आप उस गाड़ी को बेचेंगे तो उसकी जो डिसमेंटल वैल्यू होगी वो लगभग दो से ढाई लाख रुपए के आसपास होगी। डिपेंड करता है आपने गाड़ी को किस कंडीशन में रखा है। अगर स्क्रैप होने से पहले बेच दिया तो थोड़े ज़्यादा मिल सकते हैं, और स्क्रैप पे किया तो आपको दो लाख भी नहीं मिलेंगे, आपको चालीस पचास हज़ार रुपये उसके मिलने वाले हैं। फिर भी हमने मानते हैं कि आपने दो लाख रुपये में उस गाड़ी को सेल कर दिया। इसका मतलब दस साल की समय अवधि में आपने सैंतालीस लाख पचास हज़ार रुपये खर्च कर दिए अपनी लाइफ में उस गाड़ी पर जिसको आपने दस लाख रुपए में खरीदा था। फ्रेंड्स, financial decision लेते समय ना हमें एक एक चीज़ को कैलकुलेट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए कुछ डिसीजंस ना हमारे इमोशन से जुड़े होते हैं, कुछ डिसीजन हमारे सेंटीमेंट से जुड़े होते हैं, लेकिन कुछ डिसीजन ऐसे होते हैं जिनकी कैलकुलेशन अगर हम फाइनेंशियल गोल को लेकर करते हैं तो शायद हम सही तरीके से अपना डिसीजन ले पाएंगे, और ये बहुत महत्वपूर्ण भी होने वाला लाइफ में। तो मैंने आपको बताया अगर 10 लाख रुपए की कार आप एक ऑक्यूपाई करते हैं, यूज़ करते हैं, खरीदते हैं और उसको अगले 10 साल तक चलाते हैं ना, तो उसकी जो कॉस्ट आने वाली है आपको सैंतालीस लाख पचास हज़ार रुपये आपको उसकी कॉस्ट आने वाली है। अब यहाँ पर आगे हम एक बात और समझते हैं कि ये मान लेते हैं कि आप अपनी गाड़ी नहीं खरीद रहे हैं, आपके पास पैसे हैं लेकिन फिर भी आप गाड़ी नहीं खरीद रहे। आपका मन में एक, आपके मन में एक प्रश्न होगा कि बहुत सारे लोग तो गाड़ी खरीदते हैं, थोड़े से पैसे आते हैं तो EMI पर गाड़ी ले लेते हैं। लेकिन दोस्तों दुनिया के बहुत सारे सफलतम लोग जो फाइनेंशियल डिसीजंस अपना गोल बनाकर लेते हैं ना, वो कभी भी इस तरह की कैलकुलेशंस के आधार पर ये डिसाइड नहीं करते कि मुझे अपनी गाड़ी लेनी है। वो हो सकता है Cab का इस्तेमाल करें, taxi का इस्तेमाल करें। दुनिया के सबसे अमीर आदमी वॉरेन बफे की अगर मैं बात करूं तो वो भी आज एक बहुत पुरानी गाड़ी अपने पास रखते हैं, फाइन। और मार्क जुकरबर्ग की अगर मैं बात करता हूं तो वो जो गाड़ी यूज़ करते हैं वो होंडा एकॉर्ड है, लगभग 18-20 लाख रुपए की गाड़ी यूज़ करते हैं, जबकि वो करोड़ों रुपए की मर्सिडीज़ भी ले सकते हैं, जैगुआर भी ले सकते हैं, वो मतलब कोई भी गाड़ी वो खरीद सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद, बावजूद भी वो अपने financial decision बहुत सोच समझ कर लेते हैं। तो हम मानते हैं कि आपने क्या किया कि फर्स्ट डे से ही आपने डिसाइड कर लिया कि मेरे को अच्छी सैलरी मिल रही है, अच्छा बिजनेस चल रहा है, अच्छा पैसा मैं कमा रहा हूँ, लेकिन मैं गाड़ी ना लेकर मैं कहीं भी जाऊँगा ना तो अपना स्टैंडर्ड मेंटेन जरूर करूँगा, पर मैं Cab का इस्तेमाल करूंगा या taxi का इस्तेमाल करूंगा। ऑन एन एवरेज आज दिल्ली एनसीआर क्या पूरे इंडिया में जो Cab चल रही है ना, उनकी एवरेज आप कैलकुलेट करेंगे तो 10 से 12 रुपये पर किलोमीटर, 12 से 15 रुपये पर किलोमीटर आने वाली है, क्योंकि जो वो फिक्स चार्ज लेते हैं उसमें कुछ किलोमीटर शामिल होते हैं और जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता जाता है तो 6-7 रुपये से लेकर 10, 11, 12, 15 की एवरेज हमारी आ जाती है उसकी पर किलोमीटर के हिसाब से। तो मैं मानता हूं कि 1 लाख किलोमीटर आपने 10 साल में अपनी गाड़ी चलाई थी। इसी के आधार पर हम कैलकुलेशन कर लेते हैं कि आपने पंद्रह रुपए के हिसाब से एवरेज एवरेज कॉस्ट क्या है? पंद्रह रुपए पर किलोमीटर। तो आपने एक लाख किलोमीटर खर्च किए अब Cab पर, तो आपके लगभग पंद्रह लाख रुपए खर्च हो गए over the period of ten year. दस साल में आपके पंद्रह लाख खर्च हुए, मतलब हर साल की अगर कॉस्ट मैं कैलकुलेट करूं तो लगभग डेढ़ लाख रुपए आप खर्च कर देते हैं केवल Cab को पे करने में। फाइन, क्योंकि आप उसका यूज कर रहे हैं Cab का और एक लाख किलोमीटर तक आप चल रहे हैं। अगर मैं इसकी मंथली कॉस्ट करूं तो एक लाख पचास हज़ार को हम भाग कर देते हैं बारह से, तो लगभग बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आप खर्चा करते हैं अगर आप Cab ऑक्यूपाई करते हैं, अगर आप खुद की गाड़ी ना खरीद के Cab से जाते हैं। ये समझना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है कि वो एवरेज बारह पंद्रह की जगह पंद्रह से अठारह हो या दस से बारह हो, हर बार जो आपका चार्जेस है वो अलग अलग आने वाला है। हमने एक स्टैंडर्ड कैलकुलेशन किया है तो यहाँ पर आपके बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ खर्च होने वाले हैं अगर आप Cab का इस्तेमाल करते हैं। और ध्यान रखिए इस कंडीशन में आपके दस लाख रुपए आपके पास हैं। फाइन, अब और आगे थोड़ा सा समझते हैं। अब आपको लगेगा कि सर मैंने जो टोटल Investment किया fifty nine lakh fifty thousand रुपए किया, उनचास लाख पचास हज़ार रुपए किया और पंद्रह लाख रुपए मैंने पे कर दिए किसको? Cab को। तो मेरे पास जो सेविंग आई वो आई चौंतीस लाख पचास हज़ार रुपए। फाइन, तो आपको लगेगा चौंतीस लाख पचास हज़ार रुपये मेरे बच गए। क्यों? क्योंकि मैंने आपको यहाँ बताया था कि आपने जो Cab पर खर्च किया वो पंद्रह लाख रुपए है और इसके अलावा जो आपने मंथली खर्चे किए हैं जैसे इंश्योरेंस है, साल का दिया लेकिन बारह से भाग करेंगे एवरेज आ जाएगी, गाड़ी की सर्विस है, ड्राइवर है, मेंटेनेंस है, तो आपकी सारी कॉस्ट जो आने वाली है जब हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे तो लगभग आपकी जो भी कॉस्ट आएगी उसके पैसे हमने रिप्लेस कर दिए किससे? गाड़ी खरीदने पर। और गाड़ी खरीदने की बजाय हमने किससे रिप्लेस कर दिए? हमने रिप्लेस कर दिए Cab से। तो चौंतीस लाख पचास हज़ार रुपये आपके यहाँ पर बचते हैं। फ्रेंड्स, कैलकुलेशन ये नहीं है, ये राइट कैलकुलेशन नहीं है जहां पर आपके पास चौंतीस लाख पचास हज़ार रुपये की सेविंग हो रही है। बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूं कि फ्रेंड्स, पैसा होना उसको अपने पास रखना एक बात है, पैसा होना और उसको सही तरीके से निवेश करना दूसरी बात है। बहुत फेमस एक पर्सन हुए हैं, कौन है ये? अल्बर्ट आइंस्टाइन। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक स्टेटमेंट दिया है, compound interest is the eighth wonder of the world. Compound interest जो है ना वो विश्व का आठवां अजूबा है। इसका मतलब क्या है? He who understand it earns it, he who doesn't understand it pays for that. मतलब जो लोग financial decisions को ठीक तरीके से लेते हैं ना वो तो उससे पैसा कमाते हैं, लेकिन जो अपने financial decision नहीं लेते वो हमेशा नुकसान में रहते हैं। और इन्होंने कहा know the power of compound interest, know the power of compound interest. जो लोग इसको सही से समझ लेंगे तो उनको पता लगेगा उन्होंने लाइफ में क्या खोया और क्या पाया है। और मेरे को अपनी लाइफ में ये बात बहुत लंबे समय बाद पता चली, काश ये बात मुझे 18-20 साल की उम्र पर पता होती। तो इसीलिए मैं आज आपको ये वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ, अनुभव के माध्यम से बता रहा हूँ। तो मैंने आपसे कहा था कि आपने गाड़ी वन टाइम पेमेंट देकर ली है, आपने 10 लाख रुपए खर्च किए और गाड़ी ली है। दोस्तों मैं फिर यहाँ पर एक आपको बात याद दिला रहा हूँ, बहुत लोग कहेंगे मेरे पास तीन लाख रुपए होंगे मैं पे करूंगा और EMI पर गाड़ी लूंगा, तो वहां पर आपका मंथली एक्सपेंस जो मैंने सारा लिया था उसमें EMI भी जुड़ जाने वाली है, बस अंतर सिर्फ इतना है, जबकि कॉस्ट और ज़्यादा हो जाएगी। फाइन, तो दस लाख रुपए आपने वन टाइम कॉस्ट पे किया, आपने डीजल पर खर्च किया, इंश्योरेंस पर किया, सर्विस पर किया, मेंटेनेंस पर किया, ड्राइवर पर किया। मैंने इनको सबको एक सौ बीस से भाग करके आपकी मंथली एवरेज निकाल दी। लगभग सात हज़ार रुपये पर मंथ का आपका डीजल कॉस्ट आया, ढाई हज़ार रुपये आपका इंश्योरेंस आया, सर्विस लगभग तैंतीस सौ तैंतीस रुपये आएगा, मैंने तैंतीस सौ राउंड अप लिख दिया। मेंटेनेंस की कॉस्ट आई आपकी पाँच हज़ार रुपये, ड्राइवर की कॉस्ट आई पंद्रह हज़ार रुपये। फिर मैं बताता हूँ यहाँ ड्राइवर कॉस्ट मैंने क्यों कैलकुलेट की है, क्योंकि फ्रेंड जब आप Cab का इस्तेमाल करेंगे तो Cab का किराया पे करने के बाद आप गाड़ी खुद ड्राइव नहीं करेंगे, आपको कौन मिलेगा? एक Cab ड्राइवर। मतलब driver to driver, apple to apple calculation जब हम करेंगे ना तो हम वही पॉसिबिलिटीज चेक करेंगे जिसमें हमें सारी कंडीशन सेम हो। Cab में आप जाएंगे तो आपको ड्राइवर मिलेगा और खुद की गाड़ी ड्राइव करेंगे तो वहां पर Cab की तरह से ड्राइवर नहीं होगा। इसीलिए मैंने कैलकुलेशन जो की ड्राइवर टू ड्राइवर कैलकुलेट की है। फाइन, तो टोटल जो आपकी कॉस्ट आने वाली है पर मंथ वो बत्तीस हज़ार आठ सौ आनी है। अब आपका वही जवाब कि अगर आपने तीन लाख रुपए EMI, तीन लाख रुपए down payment देकर गाड़ी ली होती और एक एक्स एग्जाम्पल कहता हूं कि पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ आपकी EMI बन रही होती, तो अगले तीन साल तक ये भी इसमें जुड़ जाने वाला था, आप पच्चीस हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा पे करते, बत्तीस की जगह आप पचपन हज़ार रुपये आप पे करते। तो मैंने ये कैलकुलेशन यहाँ पर नहीं ली है, मैंने मान लिया कि दस लाख रुपए आपने वन टाइम स्पेंड किए हैं। और आगे चलते हैं इस कैलकुलेशन को समझने के लिए कि टोटल दस साल में आपका Investment कितना हुआ। देखिए दस लाख रुपए तो आपने गाड़ी के पे किए और उनतालीस लाख पचास हजार रुपए आपने खर्चा किया किस पर? मंथली उसके ऑपरेटिंग कॉस्ट पर, उसको मैनेज करने पर, तो उनचास लाख पचास हज़ार रुपये आपने खर्च किया। और इस उनचास लाख पचास हज़ार को खर्च करने के, के साथ साथ अगर आप गाड़ी नहीं लेते हैं तो पंद्रह लाख रुपए आपने Cab को पे किए, मतलब आपकी जो सेविंग आई वो चौंतीस लाख पचास हज़ार रुपये आई। ये मैंने अभी आपको पहले भी बताया था। और एल्बर्ट आइंस्टाइन कहते हैं कि Compound Interest की पावर को समझो। दोस्तों अगर Compound Interest को एक बार आप समझ गए ना तो अपनी लाइफ के financial decision आप ठीक तरीके से लेंगे। फाइन, अगर आपके पास ये पैसे हैं, दस लाख रुपए आपके पास होते और आप पहले ही दिन उस दस लाख रुपए को इन्वेस्ट कर देते अगले दस साल के लिए, ध्यान से सुनिए, दस लाख रुपए या तो गाड़ी पर खर्च कर दो या उसको इन्वेस्ट कर दो। मैं ये मानता हूं कि वो दस लाख रुपए आपने इन्वेस्ट किए होते और कोई बहुत बड़ा रिस्क नहीं लिया होता, आपने केवल एफडी कराई होती, तो एफडी का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको फाइव पॉइंट फाइव परसेंट मिलने वाला है, है ना। तो आज का जो रेट है वो मैंने आपको कैलकुलेट किया, कई बैंक साढ़े छः परसेंट भी देते हैं, सीनियर सिटीजन को सात परसेंट भी देते हैं। फाइन, तो मैं ये मान लेता हूं कि आपका five point five percent rate of interest आपको मिल रहा है। तो दस लाख रुपए आप Compound Interest से जब कैलकुलेट करेंगे ना, आप गूगल पर सर्च करो Compound interest calculator on FD, तो आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। वहां पर आप अमाउंट डालो 10 लाख, रेट ऑफ इंटरेस्ट डालो 5.5 और साथ में जो आपका ड्यूरेशन है वो डालो 10, तो आपको पता चलेगा कि वो 10 लाख रुपए 17 लाख इकतीस हज़ार रुपए बन जाते अगर आपने वो 10 लाख रुपए केवल 10 साल के लिए एफडी के रूप में इन्वेस्ट किए होते। और फ्रेंड्स, आज बहुत सारे लोग सही तरीके से फाइनेंशियल डिसीजंस लेते हैं, उनको ये पता होता है कि एफडी से मिलने वाला जो परसेंटेज है ना, इससे अच्छा इंसेंटिव कहाँ मिल सकता है और इससे अच्छा इंसेंटिव कहाँ मिलेगा या इससे अच्छा इंटरेस्ट आपको कहाँ मिलेगा। आपने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया तो 12 से 15 परसेंट का आपको रिटर्न आ सकता है। आपने शेयर बाजार में इन्वेस्ट किया तो हो सकता है आपका आने वाला रिटर्न 18 से 20 परसेंट होता, लेकिन शेयर बाजार में तो 18 20 नहीं, 40 50 60 70 80 100 और सैकड़ों गुना भी हो सकता है। लेकिन हम एक एवरेज कैलकुलेट करते हैं कि आपने जो इन्वेस्ट किया वो ऐसी जगह इन्वेस्ट किया जहां आपको 12 परसेंट का रिटर्न मिलने वाला है, तो इस पैसे को आपने इन्वेस्ट किया तो जो आपके 10 लाख रुपए थे वो 33 लाख रुपए हो जाने वाले थे three three zero zero three eight seven. तो मानता हूं कि वो 33 लाख रुपए हो जाने वाले थे। फाइन, इसको भी हम जीरो ही रख लेते हैं। यहाँ पर 33 लाख रुपए हो जाते 10 साल में अगर 12 परसेंट का रिटर्न होता। और आप हर महीने जो पैसे खर्च कर रहे थे अपनी गाड़ी के वो भी आप इन्वेस्ट करते, क्योंकि आपके पास कितने रुपए बच रहे थे, 34 लाख रुपए आपके पास टोटल थे। ये देखिए चौंतीस लाख पचास हजार, दस लाख रुपए आपने एक ही बार में इन्वेस्ट कर दिए और बाकी बचे हुए जो पैसे थे वो आपने इंस्टॉलमेंट में इन्वेस्ट करना शुरू किया। मतलब एक तरह से एसआईपी बोलते हैं या रेकरिंग डिपॉजिट बोलते हैं, है ना। रेकरिंग डिपॉजिट का मतलब होता है आप हर महीने पैसे जमा करते हैं। तो जितने आपके ऑपरेटिंग कॉस्ट आने वाली थी उसको आपने हर महीने जमा किया, तो पाँच साल दस साल में फाइव पॉइंट फाइव परसेंट से वो बयालीस लाख चालीस हज़ार रुपये हो जाते हैं। चौबीस लाख पचास हज़ार रुपये बयालीस लाख चालीस हज़ार रुपये हो जाते हैं यहाँ पर। और यही अगर आप 12 परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट से कहीं इन्वेस्ट करते जहां आपको इतना रिटर्न मिलने वाला था, तो ये अस्सी लाख पिचासी हज़ार रुपये बन जाते ये वाले। मतलब 10 लाख तो बन जाते आपके 33 लाख और चौबीस लाख पचास हज़ार आपके बन जाते अस्सी लाख पिचासी हज़ार का टोटल हम करते हैं तो इन दोनों का टोटल होता है चौंतीस लाख पचास हज़ार रुपये हमने खर्च किए या हमने इन्वेस्ट किए। अगर खर्च कर देते तो आपके पास कुछ नहीं बचने वाला था, गाड़ी लास्ट में डेप्रिशिएट होती और 2 लाख रुपए की स्क्रैप वैल्यू आपके हाथ में होती। तो यहां पर आपके पास कितने हो गए, चौंतीस लाख पचास हज़ार आपने इन्वेस्ट किए। ये चौंतीस लाख पचास हज़ार मतलब दिस प्लस दिस, इसको कैलकुलेट करेंगे तो आएगा fifty nine lakh seventy one thousand. इतने रुपए आपके होते वो भी जब जब आप उस पैसे को केवल एफडी में इन्वेस्ट करते हैं, मतलब सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट जिसको बोलते हैं कि बैंक में आपने इन्वेस्ट किया हुआ है तो इतना पैसा आपका बनने वाला था। फाइन। और अगर यही बात आपको 12 परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट से आपको बेनिफिट मिल रहा होता तो वो पैसा एक करोड़ तेरह लाख पिचासी हजार हो जाने वाले थे। क्या कि आपके जो तैंतीस लाख प्लस अस्सी लाख पिचासी हजार, एक करोड़ तेरह लाख पिचासी हजार रुपए आपके बन जाते कि यदि आप गाड़ी ना खरीद कर Cab का इस्तेमाल करते। और इंपॉर्टेंट बात क्या है कि मैंने Cab का खर्चा यहाँ घटा दिया था और वो जो था वो टोटल सेविंग आपकी होती। इसका मतलब एक बार हम कैलकुलेशन को कंपैरिजन में चेक कर लेते हैं कि अगर मैं गाड़ी खरीदता अगर मैं कार को बाय करता, अपनी गाड़ी को बाय करता और इस गाड़ी का एंजॉय करता, लाइफ में इसको यूज़ करता और इसको डेप्रिशिएट, इसके खर्चे, इसकी मेंटेनेंस सब कुछ करता, तो मेरे पास forty nine lakh fifty thousand रुपये खर्च होते। इतने रुपये मैं खर्च कर चुका होता अपनी लाइफ में over the period of ten year. और उसके बाद जो मेरे हाथ में डेप्रिशिएट वैल्यू बचती वो दो लाख रुपए बचती। लगभग पचास लाख रुपए खर्च करके आपके पास जो बचता उसकी वैल्यू होती केवल दो लाख रुपए। चलो कंपैरिजन मैंने आपको बताया कि आपके पास चौंतीस लाख पचास हज़ार रुपए थे जिसको आप मंथली इन्वेस्ट कर रहे थे। पंद्रह लाख रुपए मतलब उनचास लाख पचास हज़ार में से चौंतीस लाख पचास हज़ार रुपए आपने इन्वेस्ट कर दिए और पंद्रह लाख रुपए आपने Cab को पे कर दिए, और जो आपने इन्वेस्ट किया था उस पर आपका five point five percent interest मिलता तो fifty nine lakh seventy one thousand रुपये आपका होने वाला था। और अगर बारह परसेंट पर होता तो आपके हाथ में एक करोड़ तेरह लाख पिचासी हज़ार रुपये होता। फ्रेंड्स, यहाँ पर ना बहुत सारे लोगों को लगेगा कि नहीं फिर भी खुद की गाड़ी रखना सहूलियत की बात है, तो मैं आप लोगों को एक बात बताने वाला हूँ कि ज़रूरी नहीं कि एग्जाम्पल में आप केवल कार को ले रहे हैं। हमारी लाइफ के बहुत सारे ऐसे खर्चे हैं जिसको हम जैसे इन अर्निंग करना शुरू करते हैं वो खर्चे हम बर्डन अपने ऊपर लेना शुरू कर देते हैं। बात केवल गाड़ी की नहीं है, बात हर उस खर्चे की है जो आप ऐसा करते हैं, उसकी मेंटेनेंस की जिस पर आप खर्च करते हैं। तो गाड़ी एक राइट एग्जाम्पल है समझने के लिए। तो आपका financial decision लेना अगर आपको है तो आप ये देखिए कि जब आपकी अर्निंग शुरू होना तो जितनी early age में आप अपनी अर्निंग को इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे उतना ज़्यादा compound interest की पावर आपको तेज़ी से मल्टीप्लाई करेगी। अगर मैं दस साल की जगह बीस साल करता ना इन्वेस्ट, तो ये एक करोड़ के जो वैल्यू है वो लगभग चार करोड़ के आसपास होती। आपको लगता है डबल हो जाएगी? नहीं, compound interest लास्ट के समय में मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाती है, मतलब उसका मिलने वाला रिटर्न कई गुना ज़्यादा होता है आपकी पूरी निवेश पर और आपके ब्याज पर भी ब्याज कैलकुलेट होती है। फाइन। तो अब मैं एक बात आपको कहना चाहता हूं, यहां पर कुछ प्रश्न आपके मन में होने चाहिए जिसका राइट आंसर आपको अपने आप से पूछना है। सबसे पहली बात कि आप कितनी मंथली इनकम कमाएं ताकि आप खुद की दस लाख रुपए की गाड़ी खरीद सकें, है ना। बहुत सारे लोग पचास हजार रुपए कमाते हैं और धीरे धीरे करके छः महीने में तीन लाख रुपए इकट्ठे करते हैं और तीन लाख रुपए down payment देकर गाड़ी ले लेते हैं और पच्चीस तीस हज़ार रुपये महीने की इंस्टॉलमेंट बनवा लेते हैं। उनको पता है पचास हज़ार रुपये मैं कमा रहा हूँ, तीस हज़ार की EMI पे करूँगा तब भी बीस हज़ार बचेंगे। लेकिन जैसे जैसे आप लाइफ में आगे बढ़ते हैं ना, तब आपको पता लगता है कि धीरे धीरे आपके पास ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन आने वाला है। तो राइट टाइम क्या होना चाहिए, कितनी मंथली इनकम हो जब आप दस लाख रुपए की गाड़ी लें। मैं आपको सीधा सीधा एक फॉर्मूला बताता हूँ। आपकी अर्निंग जो पर एनम आपकी अर्निंग है, जितने भी पैसे आप कमाते हैं, मान लीजिए आप पचास हज़ार रुपये कमाते हैं तो एक साल में छः लाख रुपए आप कमाते हैं। अगर आप एक लाख कमाते हो तो एक साल में बारह लाख रुपए कमाते हैं। आपको आपकी टोटल एनुअल अर्निंग का जो 10 परसेंट वैल्यू है, सिर्फ 10 परसेंट वैल्यू, उतने आपके ऑपरेटिंग कॉस्ट प्लस EMI दोनों शामिल हो जाएं, तब आपको अपनी खुद की गाड़ी खरीदनी चाहिए। कभी भी सेंटिमेंट्स में आकर कोई बड़े डिसीजंस ना लें, और वो हमारी लाइफ के सबसे गलत डिसीजन होते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जब आपकी एनुअल इनकम इतनी हो जाए कि उसके 10 परसेंट में आप अपनी EMI भर सके और इतना पैसा इकट्ठा कर पाएँ कि गाड़ी को आप EMI के अलावा उसको ऑपरेटिंग कॉस्ट है उसको भी खर्च कर सकें। दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है कि आपका पर डे रन कितना हो जब आप खुद की गाड़ी लें। फ्रेंड्स, जैसे जैसे पर डे रन आपका बढ़ता जाएगा ना, वैसे वैसे आपकी जो एवरेज कॉस्ट है, एवरेज ऑपरेटिंग कॉस्ट है, वो कम होती जाएगी। कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे लोगों की जो पर डे रन है वो 100 से 150 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, 250 किलोमीटर, वो कुछ इस तरह का काम करते हैं कि एक ही सिटी में उनको गाड़ी लेकर लगातार घूमना है। तो यहाँ ये डिसीजन आपको लेना है कि आपकी पर डे रनिंग कैसी है, उसके हिसाब से आपको सारी कैलकुलेशंस करनी है। कई बार क्या होता है, हमारी फैमिली में नंबर ऑफ पर्सन जो है या गाड़ी के जो यूज़र हैं वो ज़्यादा हैं। अगर आप इंडिविजुअल लेवल पर आप कैलकुलेट कर रहे हैं कि 15 लाख रुपए आप taxi पर या Cab पर खर्च कर रहे हैं, अगर आपकी फैमिली में दो लोग हैं तो 30 लाख रुपए खर्च हो रहे हैं, और वो भी ठीक इस तरह से Cab का इस्तेमाल करते हैं, तो चार पांच लोग हैं तो आपका वो जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा होने वाला है। तो यहाँ पर इस बात पर डिपेंड करता है कि आपकी गाड़ी के यूज़र कितने, कितने लोग उस गाड़ी को यूज़ कर रहे हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि मॉर्निंग में कोई और यूज़ कर रहा है, आफ्टरनून में कोई और यूज़ कर रहा है, या हमने ड्राइवर रखा हुआ है मुझे ड्रॉप करता है, फिर दूसरे को ड्रॉप करता है, फिर तीसरे को ड्रॉप करता है, फिर मुझे पिकअप करता है, दूसरे को पिकअप करता है। तो यहाँ डिपेंड करता है कि आपके यूज़र कितने हैं। दूसरी बात, स्टेटस। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि जो हम गाड़ी ले रहे हैं ना वो एक स्टेटस सिंबल के लिए ले रहे हैं। फ्रेंड्स, स्टेटस क्या होता है कि आपकी फाइनेंशियल पावर क्या है। क्या फाइनेंशियल पावर गाड़ी खरीदने से पता लगती है? लोगों को क्या लगेगा वो इंपॉर्टेंट नहीं है, दस साल बाद आप किस स्थिति में आ जाएंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइन, क्योंकि समय सदा एक सा नहीं रहता। आज आपको अच्छा पैसा कमाने का मौका मिला है तो भविष्य में हमें ये नहीं पता कि क्या होने वाला। हो सकता है कि आप बहुत अधिक पैसा कमाएं, हो सकता है आप कई बार किसी प्रॉब्लम में आ जाएं, कहीं लॉस में आ जाएं या आपकी इनकम बंद हो जाए, लेकिन हम पॉसिबिलिटी रखते हैं पॉजिटिव थॉट के साथ कि ये एक स्टेटस सिंबल इंडिया में तो है, लेकिन बहुत सारे लोग इंडिया में भी जो फाइनेंशियली एजुकेटेड हैं, जो फाइनेंस की पावर को समझते हैं, वो इसको स्टेटस सिंबल नहीं लेते हैं। क्योंकि असली अमीर और नकली अमीर में यही अंतर होता है कि नकली अमीर अपने स्टेटस सिंबल को इंक्रीज करने के लिए ऐसे खर्चे कर बैठता है जो उसकी अर्निंग के कंपैरेटिवली बहुत बड़े होते हैं। मतलब अर्निंग का सेवेंटी परसेंट चला गया, फिफ्टी परसेंट चला गया या थर्टी परसेंट चला गया। सेंटिमेंट्स कई बार क्या होते हैं, हमारी भावनाएं जुड़ी होती हैं गाड़ी को लेकर, या फैमिली की भावनाएं जुड़ी होती हैं कि अरे अब तो बेटा कमाने लग गया है, अब तो अच्छी अर्निंग करने लगा है, क्यों ना गाड़ी ले ली जाए। तो आपको देखना है आपकी फैमिली के सेंटिमेंट्स क्या हैं, आपके सेंटिमेंट्स क्या हैं, क्या आप financial decision सोच समझ के ले पाते हैं या नहीं। और अगर financial decision सोच समझ के लेते हैं तो आपका जो सेंटिमेंट है वो फाइनेंशियल अवेयरनेस के ऊपर जाएगा, ना कि Car खरीदने पर जाएगा। फाइन। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, कई बार क्या होता है कि हमें से बहुत सारे लोग उस गाड़ी का इस्तेमाल ना अपने बिजनेस में करते हैं या उस गाड़ी का इस्तेमाल अपने अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए करते हैं। तो आपको ये देखना है कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब क्या है कि जितना पैसा आपने खर्च किया, मान लीजिए फोर्टी नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड आपने खर्च किया, क्या इतने पैसे खर्च करने से आपकी वो जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, जो आप Cab के Cab यूज़ करके समय वेस्ट कर रहे हैं, आपको मतलब यूज़ कर रहे हैं तो समय वेस्ट हो रहा है, आना है जाना है, Cab का इंतज़ार करना है, एक जगह से दूसरी जगह पर Cab के लिए वेट करना है, क्या वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इससे ज़्यादा अर्निंग देती है? मतलब अगर 50 लाख रुपए आप खर्च करते हैं उस अपॉर्चुनिटी के लिए और आप 15 लाख रुपए बचा लेते हैं एक तरह से Cab के, अगर आप ये खुद की गाड़ी रखते हैं, तो क्या आपकी अर्निंग इस 50 लाख रुपए से कम से कम दुगनी होने वाली है गाड़ी रखकर? मतलब क्या आप 1 करोड़ रुपए कमा लेंगे? तब आप डिसाइड करना कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। ग्रोथ पॉसिबिलिटी, अब बहुत सारे लोग ना हमेशा ग्रोथ पॉसिबिलिटी के ऊपर जीते हैं, उनको लगता है कि मेरी लाइफ में बहुत अच्छी ग्रोथ होने वाली है, आज मेरा बिजनेस तेजी से बढ़ता जा रहा है, हमेशा ऐसा ही रहेगा। क्यों कोरोना काल में ऐसा क्यों हुआ कि लोगों के बिजनेस एकदम ठप हो गए? क्योंकि कब क्या प्रॉब्लम लाइफ में आ जाएगी ना, इसकी कोई कैलकुलेशन नहीं है। इसीलिए आपकी जो ग्रोथ पॉसिबिलिटी है, ईश्वर करे आप हर साल 100, 200, 300, 400, 500, हज़ारों परसेंट की ग्रोथ लेकर आए, लेकिन ग्रोथ पॉसिबिलिटी केवल और केवल पैसे को खर्च करने से नहीं आती है, ग्रोथ पॉसिबिलिटी right investment से भी आती है। मतलब क्या अगले एक साल में आप 1 करोड़ 18 लाख रुपए इकट्ठे कर सकते हैं इस गाड़ी को रखने के बाद, जो आपकी compound interest की पावर दे रही थी? यदि हाँ, तो this is the right time to buy a new car. If your answer is no, तो this is my suggestion to you friends, never buy a car, always use a cab with driver. Fine, क्योंकि अपनी गाड़ी ले भी लोगे ना तो कंजूसी करके वो 18 लाख रुपए 10 साल के बचाने के लिए आप गाड़ी चलाना शुरू कर दोगे। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है आप अपने financial decisions कैसे लेते हैं। अगर ये बात मुझे आज से 25-30 साल पहले पता होती, 25-30 साल मैंने ज़्यादा बोल दिया, 20-22 साल पहले पता होती, तो शायद मेरे नेटवर्थ में 5-7 करोड़ रुपए और ज़्यादा होते, क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में बहुत गाड़ियां खरीदी हैं। सबसे पहले मैंने शुरुआत में मारुति 800 खरीदी, मैंने मारुति 800 के बाद तुरंत मैंने वैगनार खरीदी, वैगनार के तुरंत बाद मैंने टाटा सफारी खरीदी, आज भी मेरे पास है टाटा सफारी, टाटा सफारी खरीदी। टाटा सफारी के साथ साथ मैंने होंडा सिटी खरीदी और आज भी वो होंडा सिटी मेरे पास है। होंडा सिटी के साथ में हुंडई वरना मैंने खरीदी, हुंडई वरना आज भी मेरे पास है। उसी के बाद में तुरंत मैंने ऑडी, ऑडी ए सिक्स खरीदी, आज भी ऑडी ए सिक्स मैं यूज़ करता हूँ। उसी के साथ में एक स्टाफ के लिए मैंने एक गाड़ी और खरीदी, वो है स्विफ्ट, स्विफ्ट। फाइन, हो सकता है एक आधी गाड़ी मैं भूल गया हूँ। हाँ, एक गाड़ी और मैंने एक टॉय जैसी कार देखी, वो मैंने खरीदी और वो गाड़ी है electric car, electric vehicle Riva. ये गाड़ी मैंने ऑन रोड देखी, मुझे बड़ी पसंद आई। उस पर्सन को रोक कर उससे बातचीत करके मैंने कहा मुझे ये गाड़ी चाहिए। उसकी मुंह मांगी कीमत पर वो गाड़ी मैंने खरीदी। लेकिन अगर मैं सब कुछ ये चीज़ें आज से 20 साल पहले समझ चुका होता ना, तो कम से कम मेरी नेटवर्थ में 1-2 करोड़ रुपए नहीं, कम से कम 15 से 20 करोड़ रुपए और एक्स्ट्रा होते। लेकिन ईश्वर की मेरे ऊपर ऐसी कामना रही, आशीर्वाद रहा कि मैं बहुत अच्छी प्रगति कर पाया और आज मैं मेटास ओवरसीज लिमिटेड के नाम से अपनी कंपनी रन करता हूं, जिसमें लार्ज नंबर ऑफ शोरूम में मेरी लाइफ की जो ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ थी ना, वो बहुत ज़्यादा रही। लेकिन कई बार सबके साथ एक जैसे सर्कमस्टांसेस नहीं होते। अपने financial decision लेते समय ज़रूर डिसाइड करें कि जो चीज़ आप अभी खरीद रहे हैं उसकी वर्तमान में और भविष्य में, वर्तमान में उसकी ज़रूरत है लेकिन भविष्य में उसकी कीमत क्या होने वाली है। हो सकता है वो भविष्य की कीमत आपकी भविष्य में आने वाली अर्निंग से कम हो, और यदि ऐसा है तो आप सोच समझ के financial decision लें। Thank you. स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं DrAmit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।